Welcome to Expert Steno Academy. Expert Steno Academy में आप सभी का बहुत स्वागत है। आज इस क्लास में हम एक नए कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे जो है N और F के हुक के बारे में। ये कुछ रूल्स मैंने पहले से लिख के रखे हैं, तो बात करते हैं फर्स्ट रूल के बारे में। A small final hook towards right side add N to the all straight strokes. इस लाइन का मतलब है कि अगर हम एक छोटा सा फाइनल में यानी लास्ट में हुक लगाएंगे राइट तरफ पे, तो वो N की साउंड देगा स्ट्रेट स्ट्रोक्स में। ये ध्यान रखिए, हम स्ट्रेट स्ट्रोक्स की बात कर रहे हैं। मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिए हैं जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। जैसे पेन बनाया है, P है, वोवल है, ये जो फाइनल में हुक लगा हुआ है ना राइट तरफ पे, ये N का है, ये बन गया पेन। फिर मैंने एग्जाम्पल लिया है चेन का, चे है वोवल है, जो फाइनल में ये हुक लगा हुआ है ये N का है, बन गया चेन। टोन में मैंने T है वोवल है, फाइनल में हुक लगा हुआ है N का है, ये बन गया टोन। फिर मैंने पेन का एग्जांपल लिया, P है वोवल है और N का, ये राइट तरफ वाला हुक N का, ये बन गया पेन। फिर मैंने लिया है रेन का एग्जांपल, अपवर्ड वाला रे है वोवल है, ये जो हुक है ना ये N का है, ये बन गया रेन। फिर मैंने क्वाइन का लिया है, ये वाला हुक है, ये है N का और ये बन गया क्वाइन। मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। इस लाइन का मतलब है कि अगर हम स्मॉल यानी छोटा सा फाइनल हुक यानी लास्ट में हुक लगाएंगे राइट तरफ पे, तो वो N की साउंड देगा, जैसे मैंने इन एग्जांपल्स के थ्रू आपको समझाया। अब हम बात करते हैं सेकंड लाइन के बारे में। The hook which represents R at the beginning. ये आप जानते हैं जब हम इनिशियल में जो बिगनिंग में हुक लगाते हैं वो R का होता है, and final hook N both are written in right motion. जो N का हुक होता है वो तो लगता है लास्ट पे यानी फाइनल में, और R का लगता है इनिशियल में। ये बोथ हम इकट्ठे लिख सकते हैं, एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। जैसे मैंने तीन एग्जाम्पल लिए हैं, ब्रेन का, ट्रेन का और क्रेन का। ब्रेन में B है वोवल है, जो इनिशियल में हुक लगा हुआ है ये वाला, ये तो हो गया R का हुक, और जो फाइनल में लगा हुआ है यानी लास्ट पे वो हो गया N का। ये है B है, B के साथ इनिशियल में R का हुक है, साथ वोवल है और N है, ये बन गया ब्रेन। बात करते हैं नेक्स्ट एग्जांपल के बारे में, ट्रेन के बारे में। इसमें T है, T के साथ इधर वोवल है, जो इनिशियल में हुक लगा हुआ है वो R का है, जो फाइनल में लगा हुआ है वो है N का। हम इनको दोनों को इकट्ठा लिख सकते हैं। इनिशियल में लिखेंगे R की आवाज देगा, लास्ट में फाइनल में लिखेंगे N की, ये बन गया ट्रेन। फिर मैंने एग्जांपल लिया है क्रेन का, इसमें इनिशियल में जो लगा हुआ है वो R का है, जो फाइनल में लगा हुआ है वो है N का, ये बन गया क्रेन।
आई होप आपको ये दो लाइनें क्लियर होगी होंगी। अब हम बात करते हैं थर्ड लाइन के बारे में। A small final hook written inside curves add N to the curve strokes. पहले तो ये जानिए कि हम कर्व स्ट्रोक्स के बारे में बात कर रहे हैं। इस लाइन का मतलब है कि अगर हम एक छोटा सा फाइनल में यानी लास्ट में हुक लगाएंगे इनसाइड कर्व यानी कर्व स्ट्रोक्स के अंदर, तो वो N की साउंड देगा। एक बार वापस रिपीट कर देता हूं। ए स्मॉल फाइनल हुक यानी छोटा सा लास्ट में, फाइनल यानी लास्ट में हुक लगाएंगे इनसाइड यानी अंदर की तरफ कर्व स्ट्रोक्स में, तो वो N की साउंड देगा। मैंने बहुत सारे एग्जांपल्स लिए हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। फर्स्ट एग्जांपल मैंने लिया है फाइन का। फाइन में ये जो F कर्व स्ट्रोक है ना, इसमें जो इनसाइड यानी अंदर की तरफ ये जो लग रहा है ना हुक, ये N की साउंड दे रहा है, ये बन गया फाइन। नेक्स्ट एग्जांपल मैंने लिया है मून का। ये जो अंदर की तरफ ये हुक लग रहा है ना, ये देगा N की साउंड, ये बन गया मून। फिर मैंने एग्जांपल लिया है शाइन का। ये जो अंदर की तरफ ये जो हुक लग रहा है ना, ये N की साउंड दे रहा है, ये बन गया शाइन। फिर मैंने लिया है असाइन का, ये N का हुक है, ये अंदर की तरफ लग रहा है, ये असाइन। फिर मैंने उसी तरह लीन और मीनिंग में बना के दिखाया है, ये अंदर की तरफ ये जो लग रहा है ये N की साउंड देगा कर्व स्ट्रोक्स में, ये बन गया लीन। और फिर मीनिंग है, मीनिंग में ये अंदर की तरफ ये जो M के साथ लग रहा है ये N की साउंड दे रहा है, ये N का हुक है, साथ मैंने इंग लगाया। एक बार रिपीट कर देता हूँ। इस लाइन का मतलब है कि अगर हम स्मॉल यानी छोटा सा फाइनल हुक लास्ट में यानी लगाएंगे कर्व स्ट्रोक्स में अंदर की तरफ, तो वो N की साउंड देगा। जैसे मैंने fine, moon, shine, assign, lean और मीनिंग में आपको लगा के भी दिखाया है। अब हम बात करते हैं फोर्थ लाइन के बारे में। A small final hook written towards left side add F और V to the straight strokes. इसमें हम स्ट्रेट स्ट्रोक्स के बारे में बात कर रहे हैं। इस लाइन का मतलब है कि अगर हम एक छोटा सा फाइनल हुक यानी लास्ट में हुक लगाएंगे टुवर्ड्स लेफ्ट साइड यानी लेफ्ट तरफ पे, तो वो F और V की साउंड देगा स्ट्रेट स्ट्रोक्स में। ये ध्यान रखिए, स्ट्रेट स्ट्रोक्स में बात कर रहे हैं। जैसे मैंने कुछ एग्जांपल्स लिए हैं जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। जैसे पफ है, P स्ट्रेट स्ट्रोक है, P के साथ वोवल है, ये जो हुक लगा हुआ है ना, ये F की साउंड दे रहा है, ये लेफ्ट तरफ पे जो हुक लगा हुआ है। फिर मैंने टफ का एग्जांपल लिया है, टी है, वोवल है, ये जो हुक लगा हुआ है ये F की साउंड दे रहा है, टफ बन गया। ये हम स्ट्रेट स्ट्रोक्स के बारे में बात कर रहे हैं। फिर चेफ में भी चे है, वोवल है और F का हुक है। फिर रेव है, अपवर्ड वाला रे है, वोवल है और ये साउंड दे रहा है वी की। फिर हाफ का एग्जांपल लिया है, ये जो लगा हुआ है ना हुक, ये F की साउंड दे रहा है, लेफ्ट साइड पे लगेगा, F और वी की साउंड देगा स्ट्रेट स्ट्रोक्स में। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करते हैं फिफ्थ लाइन के बारे में। The hook which represents L at the beginning and final F V hook are written in the same, that is left side. इस लाइन का मतलब है कि हुक विच रिप्रेजेंट, जो हुक एल को रिप्रेजेंट करता है बिगनिंग में यानी इनिशियल में, और फाइनल F V हुक को रिप्रेजेंट करता है लेफ्ट तरफ पे फाइनल में यानी लास्ट पे, तो हम ये इकट्ठे लिख सकते हैं। जैसे मैं एग्जांपल्स के थ्रू आपको समझाता हूँ, आपका कंसेप्ट अच्छी तरह क्लियर हो जाएगा। जैसे मैंने ब्लफ का एग्जांपल लिया है, ब्लफ में हमने जैसे ये बी है जो इनिशियल में हुक लगाया है वो तो हो गया एल का हुक, और जो फाइनल में लगाया है ना ये F की साउंड दे रहा है, तो ये हम अगर इनिशियल में लगाएंगे तो एल की साउंड देगा, फाइनल में लगाएंगे तो F या वी की साउंड देगा, तो ये बन जाएगा ब्लफ। फिर मैंने क्लिफ का एग्जांपल लिया है, के है, के के ये जो इनिशियल में लगा हुआ है यानी स्टार्टिंग में, वो तो एल की साउंड दे रहा है, और जो फाइनल में लगा है वो F की साउंड दे रहा है, ये बन गया क्लिफ। इस तरह हम इकट्ठे हुक लगा सकते हैं। अब हम बात करते हैं सिक्स्थ लाइन के बारे में। There is no F और V hook to curve stroke, so F and V both strokes are written. इसमें इस रूल का मतलब है कि F और V हुक कर्व स्ट्रोक्स पे नहीं लगता। लिखा है ना मैंने, there is no F और V hook to curve strokes, so F and V both strokes are written. जैसे अब फाइन का एग्जांपल लिया मैंने, फाइन तो हमने लिख दिया, लेकिन अगर हमें फाइव लिखना है तो हमें F भी लिखना पड़ेगा और साथ V भी लिखना पड़ेगा। F और V ये बन गया फाइव। उसी तरह लाइन लिखा है, लाइन तो लिख दिया, अगर हमें लाइफ लिखना है तो हम इसे इस तरह, इसमें लिखा है ना मैंने देयर इज नो F और V hook to curve stroke, curve stroke पे F और V का हुक नहीं लगेगा, तो हमने ऐसे लिखा है लाइफ।
L है, साथ आई है, F है। फिर मैंने नाइन बना के दिखाया है, लेकिन अगर हमें नाइफ लिखना पड़े तो हमें ये N साथ मैंने आई लगाया और साथ F लिखा है। अब हम बात करते हैं सेवंथ लाइन के बारे में। A final hook N V F is not written if final stroke is followed by a vowel. इस लाइन का मतलब है कि जो फाइनल वाला हुक यानी जो लास्ट वाला हुक होता है, N का हो चाहे V का हो F का हो, वो नहीं लिखा जाएगा अगर उसके बाद कोई वोवल आ रहा है यानी कोई मात्रा आ रही है। जैसे अब मैंने एग्जाम्पल लिया है पेन बट पेनी, इसमें P है, P के बाद मैंने इधर N का हुक लगा दिया। इसका है ना कि final hook N V F is not written if final stroke is followed by a vowel. अब पेनी लिखना है, पेनी में जो हमारा फाइनल स्ट्रोक यानी जो लास्ट स्ट्रोक है, जो N है, उसके बाद वोवल आ रहा है, तो इसमें मेरे को N पूरा लिखना पड़ेगा। फिर उसी तरह मैंने एग्जाम्पल लिया है फन बट फनी, फन है, इसमें मैंने N का हुक लगा दिया, लेकिन अगर हमें फनी लिखना है, फनी में जो हमारा फाइनल लास्ट वाला जो ये है, इसमें ये वोवल आ रहा है ना, तो इसमें हमें N पूरा लिखना पड़ेगा। ये लिखे ना, if final stroke is followed by a vowel, N के बाद वोवल आ रहा है तो फिर इस तरह पूरा लिखना पड़ा। फिर मैंने एग्जाम्पल लिया है मैन बट मैनी, जैसे मैन में तो मैंने लिख दिया, लेकिन अगर मेरे को मैनी लिखना है, मैनी में तो मेरे को N के बाद अगर वोवल आ रहा है, मात्रा आ रही है, इस रूल में मैंने बताया ना, तो फिर मेरे को N लिखना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं एट्थ लाइन के बारे में। The N and F hook may be used medially when they join easily. Example, example मैंने लिए हैं प्लेंटी का, एजेंट का, रेफर का, ग्राफिक का, डिफेंस का और डिवाइड का। इस लाइन का मतलब है कि N और F hook may be use medially when they join easily, कि हम N और F का हुक मिडल में यूज कर सकते हैं अगर वो इजीली ज्वाइन हो रहा हो। एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं।
जैसे मैंने फर्स्ट एग्जांपल लिया है प्लेंटी का। प्लेंटी में जैसे P है, P के साथ ये जो मैंने हुक लगाया है ये L का है, साथ वोवल है। अब इसमें हम जोड़ रहे हैं ना दो स्ट्रोक, जैसे ये ये जो हुक लगा हुआ है ना ये N का है और ये बन गया T और साथ वोवल। इसमें अगर हम N and F hook में भी यूज मिडली, मतलब अगर हम दो स्ट्रोक्स को जोड़ रहे हैं तो मिडल में हम N और F का हुक यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने इसमें PL के बाद ये लगाया है ना, PL है और इधर T है, ये जो दो मैंने स्ट्रोक्स को जोड़ा है तो इसमें N का हुक हम यूज कर सकते हैं अगर वो इजिली ज्वाइन हो रहा हो, जैसे प्लेंटी में लगा के दिखाया है। बात करते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल के बारे में। एजेंट है, अब ये जोड़ रहे हैं ना इन दो स्ट्रोक्स को, इसमें अगर इजीली हम लगा सकते हैं तो N का हुक ये मैंने लगा के दिखाया है, ये N की साउंड दे रहा है, दो स्ट्रोक्स के बीच अगर इजीली लगे तो लगा सकते हैं। थर्ड एग्जाम्पल मैंने लिया है रेफर का। R है अपवर्ड वाला, वोवल है, ये जो ये दो स्ट्रोक्स को जोड़ रहे हैं ना इसमें ये F की साउंड दे रहा है और ये बन गया रेफर। फिर मैंने ग्राफिक का लगाया है, ग्राफिक में भी दो स्ट्रोक्स को हम जैसे जोड़ रहे हैं तो गे आर है, तो इसमें ये जो ये के के साथ जोड़ रहे हैं ना इसको, ये दो स्ट्रोक्स को, तो इसमें हम ये वाले हुक लगा सकते हैं। फिर मैंने डिफेंस का एग्जांपल लिया, उसी तरह डी है, F है, N है, S है, फिर डिवाइड का लिया है। इसमें भी जैसे दो स्ट्रोक्स को जोड़ा तो ये वी वाला लगा सकते हैं अगर वो इजिली ज्वाइन हो रहा हो, जैसे डिवाइड में मैंने लगा के भी दिखाया है। अब हम बात करते हैं नाइन्थ लाइन के बारे में। The hooked form नर is used in the downward and horizontal strokes. जो हम N के साथ R का हुक लगाते हैं is used in downward, हम उस उसको हम डाउनवर्ड और हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक्स में यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाता हूं। जैसे ओपनर है, ओपनर में मैंने ये वोवल लगाया है, साथ पी है और ये नर वाला लगाया है, ये बन गया ओपनर। ये डाउनवर्ड और हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक्स में यूज कर सकते हैं। जैसे ज्वाइनर हो गया, जे है, जे के साथ ये एन आर वाला लगाया है। फिर किनर हो गया, के है, साथ एन आर वाला लगाया है। लेकिन बट अगर हमें रनर लिखना है तो हमें ऐसे लिखना पड़ेगा, आर है, फिर मैंने वोवल लगाया है, फिर N है, फिर आर लगाया, रनर बन। इस लाइन का यही मतलब है कि हम हुक्ड फॉर्म जो एन आर वाला लगाते हैं ना N के साथ, वो डाउनवर्ड और हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक्स में हम लगा सकते हैं। जैसे मैंने इन चार एग्जांपल्स के थ्रू आपको समझाया। अब बात करते हैं लास्ट लाइन के बारे में, यानी टेंथ लाइन के बारे में।
N and F hook in phraseography. इसमें मैंने N और F का हुक हम फ्रेजोग्राफी में कैसे यूज करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं ताकि आपको साथ क्लियर हो जाए। जैसे अब मैंने आई हैव बीन बना के दिखाया है, इसमें आई है, हैव है, अगर हैव के साथ हम ये हुक लगा देंगे तो ये बीन की आवाज देगा, ये N का हुक लगा देंगे तो ये बन जाएगा आई हैव बीन। फिर मैंने लिया है आई हैड बीन का, आई है हैड है, तो ये जो N का हुक लगा दिया तो ये बन गया आई हैड बीन। ये बन गया था आई हैव बीन, ये बन गया था आई हैड बीन। फिर मैंने लिया है बेटर देन, जैसे ये है बी है, बी पे वोवल है, फिर टी के साथ आर का हुक लगा दिया, फिर ये जो ये लगाया है ना N का, तो ये बन गया देन, बेटर देन। फिर मैंने कैरीड ऑन का लिया है, के है, के पे वोवल है, आर है, डी है, ये जो हुक लगा है ये N ऑन बन गया ना, कैरीड ऑन। फिर मैंने लिया है विच हैव का, ये ये बन गया विच हैव, जैसे ये मैंने लगाया है ना, ये बन गया विच हैव, ये फ्रेजोग्राफी है। फिर मैंने आउट ऑफ का लिया है, इसमें टी के साथ मैंने F का हुक लगाया, ये बन गया आउट ऑफ। फिर मैंने कैरीड ऑन का लिया है, के है, आर है, डी है, ये जो हुक है ना ये कैरीड ऑन, ये N की आवाज दे रहा है, कैरीड ऑन बन गया। फिर मैंने बनाया है of this has been, of है, दिस है, फिर बी के साथ ये N लगाया, ये बन गया हैज बीन। फिर मैंने लगाया है अपॉन विच, ये वोवल है, पी है, N है और चे है, ये बन गया अपॉन विच। फिर बनाया यू विल हैव, यू है, विल है, हैव है, फिर बनाया टू ट्राई। फिर है कैरीड ऑन का, के है, के पे वोवल है, आर है, डी है, ये N का हुक लगाया ना, ये बन गया कैरीड ऑन। फिर मैंने बनाया ऑफ कोर्स का, ऑफ है, के है, आर है, एस है और इधर वोवल है। फिर टू प्रूव बनाया, टी है, इधर तो मैंने लगा दिया आर का हुक, इधर लगा दिया वी का, ये बन गया टू प्रूव। फिर ओवर चार्ज है, वी है, वी के साथ हुक है, चे है, आर है, जे है, over charge, he will not be, ये बन गया ही विल, फिर ये N की साउंड दे, ये बन गया नोट, N है ना ये नोट, फिर साथ बी। तो आज इस क्लास में हमने N और F के हुक के बारे में समझा। मैंने एक एक एग्जांपल लेके आपको N और F हुक के, के कंसेप्ट के बारे में क्लियर किया। आज की इस क्लास में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। Thank you so much.